dalchawal तो हम सभी लोग के यहाँ डेली बनता है, पर dalchawal को अगर आप थोड़ा सा ट्विस्ट देकर बनाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट बनता है और खाने में तो लगेगा ही नहीं कि आपने इसे घर में बनाया है, बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है। तो आज मैं चने की दाल लौकी डालकर बना रही हूँ। तो चने की दाल यहाँ मैंने ले लिया है लगभग आधा कप और आधा कप चने की दाल को अच्छी तरह से धुल कर दस मिनट के लिए मैंने भिगा कर रख दिया था। दस मिनट के बाद इसे कुकर में डाल दिया मैंने और कुकर में डालने के बाद इसमें पानी डालेंगे। तो आधा कप है तो इसमें मैंने दो कप पानी डाल दिया है। तो आधा कप दाल में दो कप पानी डाल देंगे और इसे रख देंगे गैस पर। जब तक दाल में हल्का सा उबाल आ रहा है, अभी मैंने ढक्कन गैस कुकर में नहीं लगाया है, तब तक लौकी काट लेंगे। तो लौकी बिल्कुल फ्रेश हो तो बहुत ही अच्छा दाल बनता है और एकदम सॉफ्ट होता है, तो दाल में अच्छी तरह से वो गल भी जाता है। तो लौकी को छील लेंगे और लौकी यहाँ मैंने लगभग सौ ग्राम ही लिया है, बहुत ज़्यादा लौकी नहीं डालेंगे। तो लौकी को छील कर धुल कर काट लिया है और अब दाल देख लेते हैं। तो दाल में उबाल आ गया है। तो जब दाल उबलने लगती है तो ऊपर ये वाइट सा इसमें झाग हो जाता है, जो मैंने पिछले वीडियो में भी दिखाया था कि मैं इसे पहले निकाल देती हूँ, डायरेक्ट ढक्कन नहीं लगाती हूँ। तो इसे थोड़ी देर उबलने देंगे और जो ऊपर झाग आएगा उस सारे झाग को निकाल लेंगे। तो ये मैंने निकाल लिया है। अब इसमें डाल देंगे लौकी और साथ में थोड़ा सा डाल देंगे इसमें लगभग आधा चम्मच हल्दी पाउडर और नमक डाल देंगे। तो और थोड़ा सा इसमें आधा चम्मच के लगभग इसमें घी या तेल डाल देंगे, बीच से तोड़कर डाल देंगे।
और एक हरी मिर्च को।
अब ढक्कन लगा देंगे और इसे चार सीटी आने तक पकाएँगे। तो गैस की फ्लेम को बिल्कुल तेज़ कर देंगे। जब एक सीटी आ जाए तो गैस की फ्लेम को कम कर देंगे और चार सीटी आने तक धीमी आंच पे इसे पकाएँगे। तो जब तक दाल पक रही है, आलू की भुजिया बनाने के लिए आलू काट लेते हैं। तो dalchawal के साथ आलू की भुजिया बहुत ही अच्छी लगती है। तो यहाँ मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उसे छील कर धुल कर इसे पतले पतले लंबे स्लाइस में काट लेंगे। अब इसे एक बॉल में निकाल लेंगे। तो दाल में दो सीटी अभी आ चुकी है, तो दूसरी साइड में दाल को रख देंगे, जिससे कि दाल दूसरे साइड में गैस पर पकती रहे। और इस साइड चढ़ा देंगे कढ़ाई। तो यहाँ मैं लोहे की कढ़ाई चढ़ा रही हूँ जिसमें मैं भुजिया बनाऊँगी, क्योंकि अक्सर जब मैं आलू की भुजिया बनाती हूँ तो लोहे की कढ़ाई में ही बनाती हूँ और बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार होता है। तो सरसों का तेल मैंने तीन चम्मच डाल दिया है और इसमें डाल दिया है एक छोटा चम्मच जीरा। तो तेल अच्छी तरह से जब गर्म हो तभी आप इसमें जीरा डालें। जब जीरा चटकने लगे तो आलू को डाल देंगे और आलू को मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर भुनेंगे और इसे ढक देंगे। तो ढकने से क्या होता है कि आलू जल्दी पक जाता है, लेकिन भुजिया बिल्कुल रेड कलर का होता है, अच्छे तरह से क्रिस्पी बनता है। तो बहुत ज़्यादा देर तक इसे ढकना भी नहीं है, एक दो बार ढक कर इसको चलाएँगे और इसके बाद इसे खुला ही अच्छी तरह से धीमी आंच पे भुनेंगे।
तो ये जनरली यूपी बिहार में ही dalchawal आलू की भुजिया बनती है और काफ़ी फेमस भी है और बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। तो अब साथ में यहाँ पे मैं दाल में तड़का लगाने के लिए लहसुन छील लेंगे, एक इंच टुकड़ा अदरक का, दो टमाटर को छोटे छोटे स्लाइस में काट लेंगे और एक प्याज को भी छील कर धुल कर बारीक बारीक काट लेंगे। तो सारी चीज़ों को मैंने छील लिया है, अब इसे बारीक बारीक काट लेंगे। तो ये सारी चीज़ें जब तक मैं प्रिपेयर कर रही हूँ तब तक उधर आलू की भुजिया भी देखिए आप बन रही है और अब ये थोड़ा सा रेड कलर का भी आ चुका है आलू की भुजिया। तो इसी तरह से हमें धीमी आंच पे इसे अच्छी तरह से भुनना है। अब इसमें थोड़ा सा मसाला डाल देंगे। इसमें डाल दिया है मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर, नमक डाल देंगे, भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा गरम मसाला डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और धीमी आंच पे इसे अभी थोड़ा देर और इसे पकाएंगे, जिससे ये और क्रिस्पी हो जाएगा। दाल उधर दूसरी साइड जो मैंने रखा था चने की दाल, वो अब पक चुकी है। ये देखिए प्रेशर इसका निकल चुका है। इसे चला कर दिखाती हूँ। ये देखिए दाल अच्छी तरह से गल चुकी है, लौकी भी अच्छी तरह से गल चुका है। अब कलछुल से लौकी को और दाल को थोड़ा सा मैश कर देंगे। सारी दाल को नहीं मैश करना है क्योंकि ये अच्छी तरह से गल तो चुका ही है, लेकिन हल्का सी इसे मैश करने से थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाता है। तो अगर आपको लगे दाल थोड़ा पतला है तो इसमें थोड़ा पानी गर्म करके और मिला सकते हैं। तो ये देखिए आलू की भुजिया भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब इसे साइड में रख देंगे और दाल को फ्राई करते हैं। तो एक कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है, उसमें डाल दिया है दो चम्मच सरसों का तेल। आप चाहें तो देसी घी में भी दाल को फ्राई कर सकते हैं, पर मुझे सरसों के तेल में ज़्यादा पसंद है। तो सरसों के तेल को मैंने रख दिया है कढ़ाई में और गर्म हो गया अच्छी तरह से। यहाँ मैंने थोड़ा सा लिया है कोहड़ौड़ी, यानी कि जो उड़द की दाल की बड़ी बनती है वो मैंने लिया है। इसे हम लोग घर में ही बनाते हैं। तो ये मैंने घर में ही बनाया था। इसे मैं तेल में फ्राई करके निकाल लेती हूँ। अब इसी बचे हुए तेल में डाल देंगे एक तेज़पत्ता तोड़कर और आधा छोटा चम्मच डाल देंगे जीरा। तो जीरा जब चटक जाए तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हींग। तो हींग से दाल में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा इसका स्वाद आता है दाल में। तो चने की दाल जब भी आप बनाएं तो हींग ज़रूर डालें। और एक काश्मीरी लाल मिर्च जो है मैंने उसे तोड़कर डाल दिया है। आप नॉर्मल लाल मिर्च भी यहाँ एक डाल सकते हैं। और एक मीडियम साइज़ का जो प्याज मैंने काट कर रखा था बारीक, उसे डाल दिया है। लहसुन मैंने यहाँ पे डाल दिया है बारीक कटा हुआ। और दो हरी मिर्च को मैंने बीच से काट कर डाल दिया है इसमें और इसे चला दिया। और एक छोटा टुकड़ा अदरक का मैंने लिया है, लगभग एक इंच का है ये, इसे भी कद्दूकस करके यहाँ मैंने डाल दिया है। तो अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद इसे अच्छी तरह से भून लेंगे और बहुत ज़्यादा इसे नहीं भूनना है, बस ये इसका कच्चापन सारी चीज़ों का निकल जाए इतना ही हमें भूनना है। और इसके बाद जो मैंने टमाटर काट कर रखा था उसे डाल देंगे।
तो टमाटर को हल्का सा पका लेंगे, इसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो हल्दी तो मैंने पहले से ही दाल में डाला है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ मैं डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं लीजिएगा हल्दी। और साथ में किचन किंग मसाला मैंने यहाँ डाला है और थोड़ा सा गरम मसाला मैं यहाँ डाल दे रही हूँ, बस और ज़्यादा मैंने यहाँ कुछ भी नहीं डाला है। अगर आपके पास किचन किंग मसाला ना हो तब आप थोड़ा सा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर यहाँ डाल दें। तो मसाला डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, भून लेंगे। अगर मसाला जलने लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, जिससे कि टमाटर भी पक जाएगा और मसाले भी पक जाएंगे और जलेंगे भी नहीं। तो थोड़ा पानी मैंने डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से अब दो मिनट तक भूनेंगे। तो पानी सारा सूख चुका है इसका और मसाले भी अच्छी तरह से भून चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे जो दाल पका हुआ है उसको। तो दाल डालने के बाद इसे मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा ही इस समय कर दीजिएगा, और क्योंकि दाल भी अभी गर्म है, मसाले भी अच्छी तरह से भून चुके हैं। तो ये देखिए, तो मसाले और दाल अच्छी तरह से आपस में मिल चुके हैं, अच्छी तरह से मैंने मिला दिया है। अभी दाल काफ़ी गाढ़ी लग रही है तो कुकर में मैंने थोड़ा सा गर्म पानी डाल के दाल में डाल दिया है। तो कुकर में जो दाल लगा था, इससे क्या होता है कि पानी के साथ ये दाल उसमें अच्छी तरह से घुल जाता है और इसमें ही डाल देंगे, दाल का वेस्टेज बिल्कुल नहीं होता है। अब इसमें डाल देंगे जो मैंने फ्राई किया हुआ बड़ी रखा था उसका आधा मैंने यहाँ डाला है। आधा को क्या करना है अभी मैं आगे आपको बताऊंगी। तो ये आधा मैंने इसमें डाल दिया है और इसे अब मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पकाएंगे, जिससे कि दाल और मसाले आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं और दाल में मसालों का सारा फ्लेवर आ जाए। तो ये देखिए दाल जब तक पक रहा है तो साथ में जो बड़ी मैंने भून कर रखी थी उड़द के दाल की, उससे एक तीखी सी चटपटी सी चटनी बनाते हैं जो dalchawal के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर ले लेंगे पाँच छः कली लहसुन की छिली हुई और छोटा सा टुकड़ा अदरक का ले लेंगे और बड़ी ले लेंगे। तो जो बड़ी मैंने आधी दाल में डाल दी थी और आधा मैंने चटनी बनाने के लिए रखा था वो ले लिया है। और इसमें डाल देंगे तीन चार हरी मिर्च, जिसे छोटा छोटा मैंने काट लिया है, जिससे कि इसे कूटने में आसानी हो। तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा भी कर सकते हैं या कम कर सकते हैं। अब इसे कूट लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से कूट कर बिल्कुल बिल्कुल महीन नहीं करना है, दरदरा सा इसका चटनी बनाना है। तो ये देखिए इसे मैंने अच्छी तरह से कूट लिया है। इस तरह की चटनी बनकर ये तैयार हो जाती है। ये सूखी चटनी है और दो दिन तक बिल्कुल ख़राब भी नहीं होती है, बहुत ही अच्छा लगता है इसका टेस्ट खाने में। आप एक बार बना कर देखिएगा, बहुत ज़्यादा ये स्वादिष्ट बनती है। तो चटनी को साइड में रख देंगे और दाल भी अच्छी तरह से अब पक चुका है। इसमें धनिया बारीक कटा हुआ मैंने डाल दिया और इसे भी अब साइड में कर देंगे। दूसरे साइड मैंने कुकर को धुल कर उसमें चावल चढ़ा दिया। तो चावल जब तक पक रहा है, एक हरी चटनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर सोया की चटनी मैं बना रही हूँ, धनिया की नहीं। तो जो मेथी के साथ सोया आता है ना, उसकी चटनी बहुत ही अच्छी लगती है। तो सोया को मैंने एक मुट्ठी लिया, उसे धुल कर मिक्सी के जार में डाल दिया है। अदरक ले लिया, लहसुन, हरी मिर्च मैंने दो ले लिया है। इसमें डाल देंगे नमक और थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे। और इसमें मैंने दो तीन चम्मच बिल्कुल ठंडा पानी डाला है। आप चाहे तो एक आइस क्यूब भी यहाँ डाल सकते हैं पानी की जगह। अब इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। तो चटनी को मैंने पीस लिया है, ये देखिए तो कितना बढ़िया हरा कलर इसका आया है और सोया की चटनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसे भी आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। आप पराठों के साथ खा के देखिए या पूड़ी के साथ या स्टफ्ड पराठों के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो दोनों चटनियाँ बिल्कुल तैयार हैं। अब साथ में पापड़ को भून लेते हैं। तो आप चाहे तो पापड़ को फ्राई भी कर सकते हैं, पर भुना हुआ पापड़ हेल्दी भी होता है, अच्छा भी लगता है। तो अब आइए, खाना सारा बन चुका है, अब इसे सर्व करते हैं। थाली में सबसे पहले रखेंगे चावल और साथ में रख देंगे जो बड़ी की चटनी तीखी सी बनी है उसको, और सोया की जो चटनी मैंने हरी वाली बनाई है उसे एक छोटी सी कटोरी में मैंने रखा है, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। भुना हुआ पापड़ रख देंगे। थोड़ा सा सलाद में मैंने गाजर और प्याज और एक हरी मिर्च रखा है और चावल के ऊपर ही मैंने दाल रख दिया है, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो दाल थोड़ी ठंडी हो चुकी है और थोड़ी गाढ़ी हमारे यहाँ खाई जाती है, तो ये थोड़ी सी गाढ़ी मैंने दाल बनाई है। और इसमें ऊपर से घी डालना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि घी से बहुत ही अच्छा दाल में टेस्ट आता है। और ये मैंने आलू की भुजिया भी यहाँ पे रख दिया है। तो ये कंप्लीट थाली हो गई, एक स्मॉल वेज कंप्लीट थाली है। और dalchawal आलू की भुजिया की तो बस बात ही क्या है, बहुत ही ये फेमस है यूपी और बिहार में। और आप हमारा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और हमारा वीडियो, हमारी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, हमें बताइएगा। और कुछ कमियां रह गई हों तो उसे भी ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, नई रेसिपीज़ के साथ। Take care and bye.